हाँ।
हाँ बिल्कुल।
परमेश्वर का धन्यवाद। आज की संगति के बाद ये समझ आ गया कि परमेश्वर का राज्य धरती पर है, स्वर्ग में नहीं।
हाँ, बहुत सुंदर।
लेकिन एक सवाल अभी भी मेरी समझ में नहीं आया है। प्रभु यीशु ने हमसे वादा किया था, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए जगह तैयार करने जाता हूँ, और यदि मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ तो फिर आकर तुम्हें अपने यहाँ ले जाऊँगा कि जहाँ मैं रहूँ वहाँ तुम भी रहो। उनके इन वचनों को हम कैसे समझें? दरअसल प्रभु यीशु हमारे लिए जगह तैयार करने गए कहाँ? क्या इन वचनों में भी कोई रहस्य छुपा है? बहन फैंग, बहन टोंग, जरा इस बारे में हमसे संगति करें।
हाँ, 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 जरूर।
ठीक है, तुमने बिल्कुल सही कहा। प्रभु के वचनों में वाकई रहस्य छिपे हैं। अगर इन्हें हम अपनी धारणाओं और कल्पनाओं से देखें तो प्रभु यीशु स्वर्ग लौट गए हैं, इसलिए वे हमारे लिए कोई जगह बना रहे हैं। लेकिन इस तरह से देखना बहुत बड़ी भूल होगी। परमेश्वर के कार्य के मामले में हम अपनी धारणाओं पर बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि हम उनके कार्यों की थाह नहीं पा सकते। इन चीजों के बारे में हम तभी समझ पाएँगे जब वे उन्हें पूरा कर लेंगे और हमारे सामने रख देंगे। क्या आप लोग ऐसा नहीं मानते?
हाँ, मानते हैं।
मैं तब तक नहीं समझी जब तक परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य को नहीं स्वीकारा और उस कार्य की सच्चाई को नहीं देख लिया जो उन्होंने पूरा किया है। प्रभु यीशु का हमारे लिए जगह तैयार करने के लिए लौटना दरअसल हमारे लिए अंत के दिनों में जन्म लेने, अंत के दिनों में देहधारी परमेश्वर के कार्य को स्वीकार करने, उनके न्याय की प्रक्रिया से गुजरने, शुद्ध और पूर्ण किए जाने और आखिर में मसीह के राज्य में ले जाने के लिए था।
आमीन। परमेश्वर का धन्यवाद।
हम कितने भाग्यशाली हैं।
इस बारे में सोचिए, परमेश्वर देहधारी होकर इंसानों के बीच रहे हैं, अंत के दिनों में न्याय करने के लिए सत्य व्यक्त किया है और हमने परमेश्वर की वाणी सुन ली है। हमें उनके सामने खड़ा होने के लायक बनाया गया है। क्या ये उनका हमसे मिलने आना नहीं है?
हाँ हाँ है।
हम परमेश्वर के वचनों को खाते और पीते हैं, उनका स्वाद लेते हैं, उनके कार्य का अनुभव करते हैं और हम परमेश्वर के साथ भोज में शामिल होते हैं।
क्या ये प्रभु से रूबरू होना नहीं है?
हाँ है।
जब परमेश्वर का कार्य पूरा होने का दिन आ जाएगा, जब हम शुद्ध और पूर्ण कर दिए जाएँगे, तो हमें परमेश्वर के राज्य में लाया जाएगा। परमेश्वर के राज्य में मसीह का शासन है और हम परमेश्वर के राज्य में उनके लोगों की तरह उनकी आराधना करेंगे।
आमीन।
क्या इससे प्रभु की ये भविष्यवाणी पूरी नहीं होती? जहाँ मैं रहूँ वहाँ तुम भी रहो। आमीन।
तो इस तरह से प्रभु के वचन पूरे होते हैं।
हाँ। बिल्कुल सही बात कह रहे हैं।
परमेश्वर का धन्यवाद। क्या मेरी संगति से प्रभु यीशु के वचनों में छिपे अर्थ सबको समझ आ गए?
हाँ, बिल्कुल सही कहा।
अंत के दिनों में सर्वशक्तिमान परमेश्वर के कार्य को स्वीकार करना, उनके सामने उन्नत किया जाना है। ये कितना व्यावहारिक है।
बिल्कुल सही।
परमेश्वर का धन्यवाद। सत्य पर जितनी अधिक संगति करेंगे उतनी ही ज्ञान की रोशनी आएगी।
हाँ।
क्योंकि सत्य ही वास्तविकता है।
हाँ।
तुमने ठीक कहा।
मैं सोच रहा हूँ, परमेश्वर ने प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में साफ तौर पर कहा है कि मसीह का राज धरती पर ही साकार होगा। तो फिर धार्मिक जगत के लोग ऐसा क्यों चाहते हैं कि प्रभु उन्हें स्वर्ग में आरोहित करें?
हाँ, ये हर कोई ऐसा क्यों चाहता है?
धार्मिक जगत के पादरी और एल्डर पुस्तक की खोज और व्याख्या में ही लगे रहते हैं, लेकिन उन्हें इस बात की जानकारी क्यों नहीं है कि मसीह का राज्य धरती पर ही साकार होगा? क्या वे आशीषों के लिए अपनी इच्छाओं से एकदम हैरान हैं? हमने परमेश्वर के प्रकटन और कार्य की खोज या जांच नहीं की है। हम अपनी धारणाओं और कल्पनाओं पर अड़े रहे हैं और इंतजार करते रहे कि प्रभु हमें स्वर्ग के राज में ले जाएंगे। अब सोचते हैं तो लगता है कि वो सब कितना अस्पष्ट और बेतुका था, उसमें जरा भी सच्चाई नहीं थी। ऐसा लगता है धार्मिक जगत की अपेक्षाएं वैसी ही हैं जैसे इंसानों की धारणाएं और कल्पनाएं, जिनका प्रभु के वादों से कोई लेना देना नहीं है। वे परमेश्वर की इच्छा और उस सत्य से बिल्कुल विपरीत हैं जिसे परमेश्वर हासिल करना चाहते हैं।
वाकई ये सही बात है।
ओह, इंसानी धारणाएं और कल्पनाएं वाकई हमारे लिए घातक हैं।
अगर हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों को और पढ़ें तो इन समस्याओं को सुलझाया जा सकता है। केवल सर्वशक्तिमान परमेश्वर ही हमें बचा सकते हैं।
सही है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर को हमारा धन्यवाद।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर का धन्यवाद।
का धन्यवाद।
आइए भाइयों बहनों, सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों के कुछ अंश पढ़ें और देखें कि धरती पर मसीह का राज्य कैसे साकार होगा, राज्य की सुंदरता कैसी होगी। ठीक है?
बहुत बढ़िया।
कृपया पृष्ठ 308 पलटें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, परमेश्वर का राज्य मानवता के मध्य विस्तार पा रहा है। यह मानवता के मध्य बन रहा है। यह मानवता के मध्य खड़ा हो रहा है। ऐसी कोई भी शक्ति नहीं है जो मेरे राज्य को नष्ट कर सके।
आमीन।
अब मैं निर्बाध अपने लोगों के मध्य चल रहा हूँ, मेरे लोगों के मध्य में रहता हूँ। आज जो मेरे लिए वास्तविक प्रेम रखते हैं, ऐसे लोग ही धन्य हैं। जो मुझे समर्पित रहते हैं वे धन्य हैं। वे निश्चय ही मेरे राज्य में रहेंगे। जो मुझे जानते हैं वे धन्य हैं। वे निश्चय ही मेरे राज्य में शक्ति प्राप्त करेंगे।
आमीन।
जो मेरा अनुसरण करते हैं वे धन्य हैं। वे निश्चय ही शैतान के बंधनों से स्वतंत्र होंगे और मेरी आशीषों का आनंद लेंगे। वे लोग धन्य हैं जो अपने आप को मेरे लिए त्यागते हैं। वे निश्चय ही मेरे राज्य को प्राप्त करेंगे और मेरे राज्य का उपहार पाएंगे। जो लोग मेरे खातिर मेरे चारों ओर दौड़ते हैं उनके लिए मैं उत्सव बनाऊंगा। जो लोग मेरे लिए अपने आप को समर्पित करते हैं मैं उन्हें आनंद से गले लगाऊंगा। जो लोग मुझे भेंट देते हैं मैं उन्हें आनंद दूंगा। जो लोग मेरे शब्दों में आनंद प्राप्त करते हैं उन्हें मैं आशीष दूंगा। वे निश्चय ही ऐसे खंभे होंगे जो मेरे राज्य में शहतीर को थामने वाले होंगे। वे निश्चय ही अनेकों उपहारों को मेरे घर में प्राप्त करेंगे और उनके साथ कोई तुलना नहीं कर पाएगा। क्या तुम सबने मिलने वाली आशीषों को स्वीकार किया है? क्या कभी तुम सबने मिलने वाले वायदों को पाया है?
तुम लोग निश्चय ही मेरी रोशनी के नेतृत्व में अंधकार की शक्तियों के गढ़ को तोड़ोगे। तुम अंधकार के मध्य निश्चय ही मार्गदर्शन करने वाली ज्योति से वंचित नहीं रहोगे। तुम सब निश्चय ही संपूर्ण सृष्टि पर स्वामी होगे। तुम लोग शैतान पर निश्चय ही विजयी बनोगे।
आमीन।
तुम सब निश्चय ही बड़े लाल अजगर के राज्य के पतन को देखोगे और मेरी विजय की गवाही के लिए असंख्य लोगों की भीड़ में खड़े होगे।
आमीन।
तुम लोग निश्चय ही पाप के देश में दृढ़ और अटूट खड़े रहोगे। तुम सब जो कष्ट सह रहे हो उनके मध्य तुम मेरे द्वारा आने वाली आशीषों को प्राप्त करोगे और मेरी महिमा के भीतर के ब्रह्मांड में निश्चय ही जगमगाओगे।
आमीन। परमेश्वर के वचनों में कितना अधिकार है।
कितने अद्भुत हैं।
हाँ, उन्होंने हमें कितना अद्भुत वचन दिया है।
हाँ, बिल्कुल।
बहन, मैं पढ़ना चाहूंगा।
बहुत अच्छे।
मेरे वचनों के पूर्ण होने के बाद राज्य धीरे धीरे पृथ्वी पर आकार लेने लगता है और मनुष्य धीरे धीरे सामान्य हो जाता है और इस प्रकार पृथ्वी पर मेरे हृदय में राज्य स्थापित हो जाता है। उस राज्य में परमेश्वर के सभी लोगों को सामान्य मनुष्य का जीवन वापस मिल जाता है। बर्फीली शीत ऋतु चली गई है, उसका स्थान संसार में बहते जल के सोतों ने ले लिया है, जहां वे साल भर प्रस्फुटित होते रहते हैं। लोग आगे से मनुष्य के उदास और अभागे संसार का सामना नहीं करते हैं और न ही वे आगे से मनुष्य के शांत ठंडे संसार को सहते हैं। लोग एक दूसरे से लड़ाई नहीं करते हैं, देश एक दूसरे के विरुद्ध युद्ध नहीं करते हैं। वहां अब कोई नरसंहार नहीं होता है और न ही नरसंहार से लहू बहता है। पूरी जमीन प्रसन्नता से भर जाती है और ये हर जगह मनुष्य के बीच उत्साह को बढ़ाता है।
आमीन।
मैं पूरे संसार में घूमता हूं। मैं ऊपर सिंहासन से आनंदित होता हूं और मैं सितारों के मध्य रहता हूं और स्वर्गदूत मेरे लिए नए नए गीत गाते हैं और नए नए नृत्य करते हैं। अब उनके चेहरों से उनकी स्वयं की क्षणभंगुरता के कारण आंसू नहीं ढलकते हैं। मैं अब अपने सामने स्वर्गदूतों की रोने की आवाज नहीं सुनता हूं और अब कोई मुझसे किसी कठिनाई की शिकायत नहीं करता है।
आमीन।
आज तुम लोग मेरे सामने रहते हो, कल तुम लोग मेरे राज्य में बने रहोगे।
आमीन।
क्या यह सबसे बड़ा आशीष नहीं है जिसे मैं मनुष्य को देता हूं?
आमीन।
राज्य का जीवन कितना गौरवमय होगा।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर ने इंसान को कितनी महान आशीष प्रदान की है।
बहन फैंग, मैं भी पढ़ना चाहूंगी।
बहुत सुंदर।
जब एक बार विजय के कार्य को पूरा कर लिया जाता है, तब मनुष्य को एक सुंदर संसार में पहुंचाया जाएगा। निश्चित रूप से ये जीवन तब भी पृथ्वी पर ही होगा, परंतु ये मनुष्य के आज के जीवन से पूरी तरह से भिन्न होगा। ये वो जीवन है जो मानव जाति के पास तब होगा जब संपूर्ण मानव जाति पर विजय प्राप्त कर ली जाती है।
ये पृथ्वी पर मनुष्य के लिए एक नई शुरुआत होगी।
आमीन।
और मानव जाति के पास ऐसा जीवन होना इस बात का सबूत होगा कि मानव जाति ने एक नए एवं सुंदर आयाम में प्रवेश कर लिया है।
आमीन।
ये पृथ्वी पर मनुष्य एवं परमेश्वर के जीवन की शुरुआत होगी। ऐसे सुंदर जीवन का आधार यही होना चाहिए कि मनुष्य शुद्ध कर दिए जाने और विजय पा लिए जाने के पश्चात परमेश्वर के सम्मुख समर्पित हो जाए। और इस प्रकार इससे पहले कि मानव जाति उस बेहतरीन मंजिल में प्रवेश करे, विजय का कार्य परमेश्वर के कार्य का अंतिम चरण है।
आमीन। आमीन। कमाल है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
ऐसा जीवन ही पृथ्वी पर मनुष्य के भविष्य का जीवन है। ये पृथ्वी पर सबसे अधिक सुंदर जीवन है। उस प्रकार का जीवन है जिसकी लालसा मनुष्य करता है और उस प्रकार का जीवन है जिसे मनुष्य ने संसार के इतिहास में पहले कभी हासिल नहीं किया गया है। ये छह हज़ार वर्षों की प्रबंधकीय कार्य का अंतिम परिणाम है। ये वो है जिसकी मानव जाति ने अत्यंत अभिलाषा की है और साथ ही यह मनुष्य के लिए परमेश्वर की प्रतिज्ञा भी है। परंतु ये प्रतिज्ञा तुरंत ही पूरी नहीं हो सकती है। मनुष्य अपने भविष्य की मंजिल में केवल तभी प्रवेश करेगा जब एक बार अंतिम दिनों के कार्य को पूरा कर लिया जाता है और उस पर पूरी तरह से विजय पा ली जाती है। अर्थात जब एक बार शैतान को पूरी तरह से पराजित कर दिया जाता है, जब मनुष्य को परिष्कृत कर दिया जाता है, उसके पश्चात ही वह पापपूर्ण स्वभाव से रहित होगा, क्योंकि परमेश्वर ने शैतान को पराजित कर दिया होगा, जिसका अर्थ यह है कि विरोधी ताकतों के द्वारा कोई अतिक्रमण नहीं होगा और कोई विरोधी ताकतें मनुष्य के शरीर पर आक्रमण नहीं कर सकती हैं और इस प्रकार मनुष्य स्वतंत्र एवं पवित्र होगा। वह अनंत काल में प्रवेश कर चुका होगा।
आमीन। बहुत सुंदर।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कमाल के हैं। मैं भी एक अंश पढ़ना चाहूँगा।
यहाँ।
जब मनुष्य जाति को उसकी मूल समानता में पुनर्स्थापित कर दिया जाता है, जब मानव जाति अपने संबंधित कर्तव्यों को पूरा कर सकती है, अपने स्वयं के स्थान को सुरक्षित रख सकती है और परमेश्वर की सभी व्यवस्थाओं का पालन कर सकती है, तो परमेश्वर पृथ्वी पर लोगों के एक समूह को प्राप्त कर चुका होगा जो उसकी आराधना करते हैं। वो पृथ्वी पर एक राज्य स्थापित कर चुका होगा जो उसकी आराधना करता है। उसके पास पृथ्वी पर अनंत विजय होगी और जो उसके विरोध में है वे अनंत काल के लिए नष्ट हो जाएँगे। इससे मनुष्य का सृजन करने का उसका मूल अभिप्राय पुनर्स्थापित हो जाएगा। इससे सब चीजों के सृजन का उसका मूल अभिप्राय पुनर्स्थापित हो जाएगा और इससे पृथ्वी पर उसका अधिकार, सभी चीजों के बीच उसका अधिकार और उसके शत्रुओं के बीच उसका अधिकार भी पुनर्स्थापित हो जाएगा। ये उसकी संपूर्ण विजय के प्रतीक हैं।
आमीन।
इसके बाद से मानव जाति विश्राम में प्रवेश करेगी और ऐसे जीवन में प्रवेश करेगी जो सही मार्ग का अनुसरण करता है। मनुष्य के साथ परमेश्वर भी अनंत विश्राम में प्रवेश करेगा और एक अनंत जीवन में प्रवेश करेगा जो परमेश्वर और मनुष्य द्वारा साझा किया जाता है।
आमीन।
पृथ्वी पर से गंदगी और अवज्ञा गायब हो जाएगी।
वैसे ही पृथ्वी पर से विलाप गायब हो जाएगा। उन सभी का अस्तित्व पृथ्वी पर नहीं रहेगा जो परमेश्वर का विरोध करते हैं। केवल परमेश्वर और वे जिन्हें उसने बचाया है ही शेष बचेंगे। केवल उसकी सृष्टि ही बचेगी।
आमीन।
ओह, प्रकाशित वाक्य पुस्तक की भविष्यवाणी है, वो उनकी आँखों से सब आँसू पोंछ डालेगा और इसके बाद मृत्यु न रहेगी और न शोक, न विलाप, न पीड़ा रहेगी। पहली बातें जाती रहेंगी। हाँ। हाँ, जब राज्य साकार होगा तो क्या सारी भविष्यवाणियाँ सच साबित नहीं हो जाएँगी?
बिल्कुल होंगी।
बिल्कुल होंगी।
परमेश्वर ने हमारे लिए कमाल की आखिरी मंजिल तैयार की है।
प्रभु का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद। आइए एक और अंश पढ़ें।
हाँ।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, मैं सभी मनुष्यों से ऊपर चलता हूँ और हर कहीं देख रहा हूँ। कोई भी चीज कभी भी पुरानी नहीं दिखाई देती है और कोई भी व्यक्ति वैसा नहीं है जैसा वो हुआ करता था। मैं सिंहासन पर आराम करता हूँ, मैं संपूर्ण ब्रह्मांड को झुकाता हूँ और मैं पूरी तरह से संतुष्ट हूँ, क्योंकि सभी चीजों ने अपनी पवित्रता को पुनः प्राप्त कर लिया है और मैं एक बार फिर से अपने सिय्योन में शांतिपूर्वक निवास कर सकता हूँ और पृथ्वी पर लोग मेरे मार्गदर्शन के अधीन शांत, तृप्त जीवन बिता सकते हैं। सभी लोग सब कुछ मेरे हाथों में प्रबंधित कर रहे हैं। सभी लोगों ने अपनी पूर्व की बुद्धिमत्ता और मूल प्रकटन को पुनः प्राप्त कर लिया है।
आमीन।
वे धूल से अब और ढके हुए नहीं हैं, बल्कि मेरे राज्य में हरिताश्म के समान शुद्ध हैं। प्रत्येक ऐसे चेहरे वाला जैसा कि मनुष्य के हृदय के भीतर के एक पवित्र का हो, क्योंकि मनुष्यों के बीच मेरा राज्य स्थापित हो चुका है।
आमीन।
आमीन। मैं पढ़ना चाहूँगा। दुनिया भर में केवल परमेश्वर और मनुष्य अस्तित्व में है, कोई धूल या गंदगी नहीं है और सब कुछ नया कर दिया जाता है। जैसे कि आकाश के नीचे हरे भरे चारागाह में लेटा हुआ भेड़ का कोई छोटा सा बच्चा परमेश्वर के सभी अनुग्रह का आनंद उठा रहा हो। और यह इस हरियाली के आगमन की वजह से है कि जीवन की सांस आगे बढ़ती है, क्योंकि परमेश्वर हमेशा के लिए मनुष्य के साथ साथ रहने के लिए दुनिया में आता है।
आमीन।
बिल्कुल वैसे ही जैसे परमेश्वर के मुँह से कहा गया था कि मैं एक बार फिर से सिय्योन में शांतिपूर्वक निवास कर सकता हूँ। यह शैतान की हार का प्रतीक है। यह परमेश्वर के विश्राम का दिन है और इस दिन की सभी लोगों द्वारा प्रशंसा और घोषणा की जाएगी और इसका सभी लोगों द्वारा स्मरणोत्सव मनाया जाएगा। परमेश्वर सिंहासन पर आराम भी तभी करता है जब परमेश्वर पृथ्वी पर अपना काम समाप्त कर लेता है। और यही वह क्षण है जब परमेश्वर के सभी रहस्य मनुष्य को दिखाए जाते हैं। परमेश्वर और मनुष्य सदैव सामंजस्य में होंगे, कभी भी दूर नहीं होंगे। ये राज्य के सुंदर दृश्य हैं। आमीन।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
तो इस तरह से धरती पर परमेश्वर का राज्य साकार होगा। परमेश्वर का कार्य कितना व्यवहारिक।
वाकई।
अंत के दिनों में परमेश्वर का न्याय और ताड़ना उनके अपने लोगों को शुद्ध और पूर्ण करता है और धरती पर उनके राज्य के उदय को पूरा करता है। अंत के दिनों में परमेश्वर का न्याय कितना अर्थपूर्ण है।
आमीन।
हाँ, कितना अच्छा हुआ कि हमने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के कार्य की पड़ताल की। इसी तरीके से हम उनकी वाणी सुन सकते हैं और उनके प्रकटन की गवाही दे सकते हैं और उनके सामने उन्नत किए जा सकते हैं।
अंत के दिनों में उनके कार्य की पड़ताल किए बिना सिर्फ पादरियों और एल्डर्स की बात मानकर क्या हम ये अवसर नहीं गंवा देंगे?
सही है।
भला कौन सोच पाता कि परमेश्वर के अंत के दिनों के न्याय और शुद्धिकरण को स्वीकार करना ही स्वर्ग के राज्य में जाने का मार्ग होगा।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर को स्वीकारना हमारे लिए कितना बड़ा आशीष है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
सही है।
प्रभु के लौटकर आने की हमारी उम्मीद आखिरकार पूरी हो गई।
तो इंतजार कर रहे हैं।